CBSE world में आपका स्वागत है। तो class 10 मैथमेटिक्स एग्जाम्पलर के क्वेश्चन हम कर रहे थे। आज से स्टार्ट करेंगे हम एक्सरसाइज 4.4 और ये हमारा पहला क्वेश्चन है। आप स्क्रीन में टाइम देख सकते हैं कि कौन सा पार्ट कितने मिनट कितने सेकंड पे आएगा, तो आपको वो पार्ट देखना हो तो डायरेक्ट वहाँ आगे बढ़ाकर वीडियो को देख सकते हैं। तो पूछ ये रहा है find whether the following equation have real root. तो ये बताना है क्या रियल रूट्स हैं इनके जो इक्वेशन दी हुई है। अगर रियल रूट हैं तो उनको निकालना है। तो रियल रूट के लिए कंडीशन क्या होती है कि जो आपका डिस्क्रिमिनेंट है डी की वैल्यू वो जीरो से बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि जब रूट निकालेंगे तो ये अंडर रूट डी की हमको वैल्यू निकालनी होती है। अगर ये डी निगेटिव होगा तो यहाँ पर माइनस मान लीजिए कोई डी की वैल्यू टू आई तो माइनस टू हो जाएगा, तो इसके कोई रियल रूट नहीं आ पाएंगे, क्योंकि कोई ऐसा नंबर दुनिया के अंदर रियल में नहीं होता जिसका स्क्वायर निगेटिव आ जाए। रियल के लिए कंडीशन क्या है, डी की वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए, और डी क्या है, B square minus four A C. तो पहले हम डी की वैल्यू यहां निकाल लेते हैं। बी की वैल्यू क्या है, टू यानी फोर हो जाएगा, माइनस फोर एट और माइनस थ्री। आंसर आएगा आपको सॉल्व करने के बाद, ये न प्लस हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, फोर हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, अब इस पहले वाले पार्ट का हम रूट निकाल लेते हैं। एक्स की वैल्यू क्या होगी, माइनस बी यानी माइनस टू। आप पूरा लिखेंगे, ठीक है, पहले फॉर्मूला लिखना है उसके बाद आंसर लिखना है। तो मैं यहाँ डायरेक्ट कर दे रहा हूँ, प्लस माइनस अंडर रूट हंड्रेड यानी डायरेक्ट लिख देते हैं टेन। ठीक है, अंडर रूट डी निकालेंगे तो अंडर रूट डी क्या होगा, अंडर रूट हंड्रेड तो टेन हो जाएगा, अपॉन टू और ए की वैल्यू एट, सिक्सटीन हो जाएगा। इससे आपके दो रूट निकलेंगे। एक्स वन क्या आएगा, माइनस टू, एक बार हम प्लस ले लेंगे तो प्लस एट, एट बाई सिक्सटीन हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से ये वन बाई टू हो जाएगा। दूसरा हम क्या लेंगे, माइनस टू और माइनस टेन ले लेंगे, माइनस वाला साइन ले लेंगे, तो माइनस माइनस जब ऐड करेंगे तो साइन तो माइनस का ही रहेगा, लेकिन ये ट्वेल्व हो जाएगा अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus three by four. Second part हम करते हैं, डी की वैल्यू हम निकाल लेते हैं, बी स्क्वायर यानी थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, माइनस फोर, ए की वैल्यू माइनस टू और सी की वैल्यू टू। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा और रूट डी का मतलब फाइव होगा। तो एक्स की वैल्यू माइनस बी यानी minus three plus minus under root D होता है, अंडर रूट डी की वैल्यू फाइव है, फाइव अपॉन टू, ए की वैल्यू माइनस टू है, तो ये माइनस में क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर। ठीक है, तो एक्स वन की वैल्यू हम निकालेंगे तो एक बार माइनस थ्री प्लस फाइव होगा तो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू बाई माइनस फोर, तो आंसर आपका माइनस वन बाई टू हो जाएगा।
दूसरा वाला रूट आपका क्या होगा, माइनस थ्री और minus five, minus eight upon minus four, minus minus cancel, four two ज़ार एट, टू आंसर आ जाएगा, ठीक है। तीसरा वाला पार्ट हम देखते हैं, इसमें डी की वैल्यू हम निकालेंगे, बी स्क्वायर यानी माइनस टू का स्क्वायर आपका फोर हो जाएगा, माइनस फोर ए की वैल्यू आपकी फाइव और सी की वैल्यू माइनस टेन, तो फाइव और माइनस टेन, इसको सॉल्व करेंगे, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी nine two hundred, two hundred four और ये minus minus plus two hundred four आ जाएगा। तो अब यहाँ रूट डी की वैल्यू आपकी under root two zero four आ जाएगी। अब ऐसे तो अच्छा नहीं लग रहा है यार, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको 204 को अगर 2 से डिवाइड करें तो 102 हो जाएगा, 2 से डिवाइड करें तो 51 हो जाएगा, फिर ये 3 से जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, अब कुछ नहीं होगा। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो एक 2 ही है जो बाहर निकल पाएगा, ठीक है, क्योंकि 2 का स्क्वायर हो जाएगा तो स्क्वायर बाहर आ जाएगा, बाकी अंदर थ्री इंटू सेवनटीन लिखने से कोई फायदा नहीं, डायरेक्ट हम 51 ही लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि और कोई नंबर बाहर आ ही नहीं रहा। तो अंडर रूट की वैल्यू 2 अंडर रूट 51। अब एक्स की वैल्यू हम निकालेंगे माइनस बी, और ये बी की वैल्यू क्या है हमारी, माइनस टू है, तो माइनस बी यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये 2 हो जाएगा, plus minus two root fifty one upon two A, A की वैल्यू फाइव यानी टेन हो जाएगा। अब इस 2 को अगर कॉमन ले लें तो और ज्यादा आसान हो जाएगा, one plus minus fifty one upon ये फाइव बचेगा, तो एक्स वन एक बार प्लस वाला ले लेंगे हम, one plus under root fifty one upon five, x two equals to one minus under root fifty one upon five. अब फोर्थ वाला पार्ट थोड़ा अगले पेज पे करते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन, और x की वैल्यू थ्री बाई टू नहीं होनी चाहिए और फाइव भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर थ्री बाई टू यहाँ रख देंगे तो डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा और यहाँ फाइव रख देंगे तो भी डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, तो इसीलिए हम ये दोनों वैल्यूज नहीं रखेंगे, उसका तो काम भी नहीं है, हमको रखना भी नहीं है वैल्यू। पहला काम हमको क्या समझ में आता है, एलसीएम ले लो, सिंपल सी बात है, two x minus three x minus five, तो यहाँ आ जाएगा एक्स माइनस फाइव और ये आ जाएगा टू एक्स माइनस थ्री, बीच में प्लस है तो प्लस ही रहेगा, इक्वल्स टू वन। आगे सॉल्व करें तो ये टू एक्स प्लस एक्स तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, माइनस ये एट हो जाएगा, इस पूरे टर्म को इधर ले आओ उठा के, टू एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस फाइव, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टू टेन ज़ा टू फाइव ज़ा टेन, मतलब टेन एक्स हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, minus minus plus three five ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा, इक्वल टू ये अपना थ्री एक्स माइनस एट है ही है। अब इस टर्म को इधर ले आएंगे, सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व में कुछ है ही नहीं है, बस खाली एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है। तो इक्वेशन जो बन के तैयार होगी वो आपके सामने two x square minus sixteen x plus twenty three equals to zero. अब इसको सॉल्व करना है, चलो पहले डी की वैल्यू निकालना था हमको, डी अगर जीरो से बड़ा होगा तभी आगे काम करना है। पिछले सारे क्वेश्चन में डी जीरो से बड़ा था। इसमें देखते हैं बी स्क्वायर यानी सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस सिक्सटीन का स्क्वायर होगा माइनस फोर ए की वैल्यू टू और सी की वैल्यू क्या है ट्वेंटी थ्री। इसको सॉल्व करेंगे, सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स माइनस इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन एटी फोर और ये आएगा सेवेंटी टू जो कि जीरो से बड़ा है। तो आगे हमको काम करना है, क्या करना है, रूट्स निकालने हैं। माइनस बी, बी की वैल्यू कितनी है, माइनस सिक्सटीन है और माइनस बी मतलब फिर प्लस हो जाएगा ये sixteen plus minus under root seventy two और सेवेंटी टू को हम सॉल्व कर लेते हैं यार, इतना बड़ा रूट लेके थोड़ी ना चला जाता है। सेवेंटी टू टू से डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स आएगा और ये थर्टी सिक्स क्या है, सिक्स का स्क्वायर है तो सिक्स बाहर निकल जाएगा, यानी सिक्स रूट टू आएगा अंडर रूट डी की वैल्यू। यानी इस अंडर रूट सेवेंटी टू को हम हटाते हैं और इसकी जगह लिखते हैं six root two upon two और ए की वैल्यू क्या है, टू है, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। अब एक्स वन की वैल्यू क्या होगी, एक तो sixteen by four plus six root two by four हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो यहाँ फोर आ जाएगा प्लस टू थ्री ज़ा six root two upon two two ज़ा फोर। तो एक्स वन की वैल्यू ये आ गई। एक्स टू की वैल्यू क्या होगी, वैसे ही लिखेंगे, बस खाली यहाँ माइनस का साइन लगेगा, तो यहाँ भी ऐसे minus three root two by two आ जाएगा। ये आंसर हो गया। फिफ्थ वाला पार्ट करते हैं हम। यहाँ पर d की वैल्यू हम निकालेंगे, a की वैल्यू वन है, b की वैल्यू आपकी फाइव रूट फाइव है और c की वैल्यू माइनस सेवेंटी है। तो b square यानी फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ये फाइव मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन टू फाइव हो जाएगा, ठीक है, one two five minus four, a की वैल्यू तो वन ही है, ये माइनस सेवेंटी हो जाएगा, ठीक है, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो इसको मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे, फोर सेवन से ट्वेंटी एट हो जाएगा, दो सौ अस्सी और वन ट्वेंटी फाइव ऐड करें फोर जीरो फाइव आ जाएगा, ये जीरो से बड़ा है यानी रूट्स आपके रियल हो गए हैं। अब हमको अगले स्टेप में काम करना है, क्या करना है, रूट्स निकालने हैं। x is equal to minus b यानी minus five root five plus minus under root four zero five. अब इस रूट को भी छोटा करना पड़ेगा, फोर जीरो फाइव किससे जाएगा, थ्री से चला जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर एक बार थ्री से चला जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फोर्टी फाइव हो गया। अब एक बार थ्री से फिर चला जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, एक बार फिर थ्री से चला जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो एक थ्री ये एक थ्री ये, यानी यहां से रूट के अंदर एक थ्री निकलेगा, ये थ्री स्क्वायर हो गया और ये थ्री स्क्वायर हो गया। तो रूट के हिसाब से अगर देखें तो एक बेचारा फाइव ही रह जाएगा, बाकी एक थ्री स्क्वायर हम बाहर निकाल लेंगे यानी नाइन। तो इस अंडर रूट फोर जीरो फाइव की जगह हम लिख देंगे nine root five upon two a, a की वैल्यू वन ही है तो टू ही हो जाएगा। अब एक्स वन की वैल्यू क्या होगी, रूट फाइव हम बाहर ले लेंगे, माइनस फाइव एक बार प्लस वाला आएगा यानी नाइन अपॉन टू, और दोबारा क्या आएगा अंडर रूट फाइव और यहाँ माइनस फाइव, एक बार हम ये माइनस नाइन ले लेंगे, ठीक है, एक बार प्लस लेना है एक बार माइनस लेना है अपॉन टू। आगे सॉल्व कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस फाइव और प्लस नाइन आपका फोर हो जाएगा, यानी आपका टू रूट फाइव आ जाएगा। और दूसरा माइनस माइनस ऐड करेंगे तो माइनस ही रहेगा, और 14 हो जाएगा, यानी माइनस सेवन रूट फाइव। तो ये दो आंसर आ गए। तो आपने देख लिया सारे पार्ट के अंदर ही रियल रूट्स आ रहे हैं और सबके ही हमने रूट्स निकाल के बता दिए। ओके, तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिए और अपने दोस्तों में से शेयर करिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दूसरी वीडियोस आपको इसी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन की देखनी है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। प्लेलिस्ट का मैंने अलग से पूरा सेक्शन बनाया हुआ है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। Okay, thank you.